चावल के आटे का रोटी का रेसिपी शेयर करूंगी। तवा पे भी ज़बरदस्त फूला है, आप देख पा रहे होंगे, या फिर डायरेक्ट इसको जैसे नॉर्मल रोटी हम फुलाते हैं ना गैस स्टव पे, वैसा भी फूला है। दोनों तरीके से जैसा आपका मन वैसा आप बना सकते हैं। और जो रोटी मेरा बना है आप देख पा रहे होंगे कितना ज़बरदस्त दिख रहा है। और चावल का आटे का रोटी का खास बात होता है कि वो बहुत सॉफ्ट होता है और मेरा इतना सॉफ्ट है, इसको आप एक रुमाल की तरह मोड़ सकते हैं। मैं इसको कितना भी दबाऊं कुछ भी नहीं होगा। तो ऐसे नरम रोटी का रेसिपी मैं शेयर करूंगी। तीन तरीके से बनाना मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जो आपको आसान लगे वो आप बनाइएगा। और इसको ना मैं भुना हुआ मटन के साथ सर्व की थी, ज़बरदस्त कॉम्बो है। भुना हुआ मटन का रेसिपी है मेरे चैनल पे। तो Su's Food Corner का स्पेशल बहुत ही सॉफ्ट और नरम चावल के आटे का रोटी। नमस्कार, मैं हूँ शुभंकरी और आप सबका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल Su's Food Corner पे। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन को टैप करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बेल बटन के ऑल पे क्लिक कीजिएगा और मेरे वीडियोस को इतना पसंद करने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये जो चावल के आटे का रोटी बनाने का जो फर्स्ट है, चावल को इसको गूंदना है, तो उसके लिए मैं एक खुला पैन ले ली हूँ, 1 cup पानी ली हूँ। उसको हम उबालने के लिए रखेंगे। उसमें आधी छोटे चम्मच घी या तेल कुछ भी आप डालें। मुझे घी का स्वाद पसंद है तो मैं घी डाल रही हूँ। आधे छोटे चम्मच नमक मैं डाली हूँ। अब अच्छे से पानी को हम उबलने देंगे। तो जब पानी में एक उबाल आ जाएगा उसमें 1 cup चावल का आटा मैं डालूंगी। ये जो नॉर्मल मार्केट में मिलता है ना वो वाला चावल का आटा है, रेगुलर चावल का आटा। चाहे तो आप घर पे भी बना सकते हैं। तो जब पानी उबल जाए फ्लेम अभी लो कर देंगे। उसके बाद एक साथ चावल का आटा डालेंगे और साइमल्टेनियसली इसे घोलते जाएंगे। ये जो प्रोसेस है ना ये बहुत ही क्रिटिकल है। अगर यहाँ पे आप गड़बड़ हो जाएगा तो चावल के आटा का जो रोटी है वो सख्त बनेगा। तो हमको इसको लो फ्लेम में तब तक इसको मिलाना है जब तक ना जो सारा पानी एब्जॉर्ब ना हो जाए। जब इसे हो जाए तो गैस ऑफ कर देंगे और ढक के छोड़ देंगे 10 से 15 मिनट तक, ताकि उस गर्मी में ना जो चावल का आटा है वो अच्छे से सीज जाएगा और बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। देखिए इसका जो टेक्सचर है चेंज हो गया है, बहुत ही अच्छे से इससे अब हम रोटी बना सकते हैं। तो उससे पहले इसको एक खुले जगह में, थाली हो परात हो, उसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। अब देखिए इसको छूने लायक बनने तक का थोड़ा इंतज़ार करेंगे, 5-10 मिनट लगेगा खुला हवा में। और साइड में थोड़ा सा पानी लेके, रेगुलर पानी, इसको हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के गूंदना शुरू करेंगे। ट्रिक यहाँ पे ये है कि जो चावल के आटा का रोटी बन रहा है ना, इसको सॉफ्ट, ये बहुत सॉफ्ट बनता है। तो उसके लिए ये जो हम मसलेंगे ना, ये जो हम आटा लगा रहे हैं ये अच्छे से गूंदा हुआ होना चाहिए। एकदम ठंडा में गूंदेंगे तो ये सेट नहीं हो पाएगा। देखिए इस तरह से जैसे मैं गूंद रही हूँ ना, आप देख पा रहे होंगे कितना स्मूथ बनते जा रहा है। तो ज़रा सा जब गुनगुना हो, मतलब हल्का सा उसुम हो, तब पानी लगा लगा के इसको अच्छे से गूंद लेंगे। ये जो डो बनेगा ना जो चावल के आटे का, ये मैं आपको दिखाऊंगी कितना सॉफ्ट और स्मूथ बनेगा। ये सही बनेगा तो आपका रोटी बनाने में, बेलने में, सेकने में कोई दिक्कत नहीं होगा। देखिए कितना अच्छा बन गया।
और छूने पे भी पूरा परफेक्ट लग रहा है। तो पहला प्रोसेस मतलब आ, रोटी बेलने का पहला तरीका मैं बता रही हूँ, पहला मेथड। तो उसमें क्या करूँगी ना, नॉर्मल चकला में थोड़ा सा ऐसे छिड़क दूंगी मैं सूखा चावल का आटा और एक मीडियम साइज़ का लोई लेके उसके ऊपर ज़रा सा और छिड़क दूंगी। आपको ये चावल का आटा ज़्यादा लग रहा होगा पर ये सब एब्जॉर्ब हो जाएगा। इस तरह से हाथों से फैला के साइड्स को थोड़ा सा सपोर्ट दे के थोड़ा सा इसको फैला दूंगी, क्योंकि इस स्टेज पे ना अगर हम डायरेक्ट बेल देंगे तो किनारे फट जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप है, आप याद रखिएगा। एक बार हाथों से इस तरह से फैला लेंगे और हल्के से इसको बेलना शुरू करेंगे, क्योंकि मैं नीचे चावल का आटा अच्छे से बिछाई हूँ ना, ये ना पूरा घूमेगा, स्लाइड करेगा। तो देखिए इस तरह से हल्के हाथों से बेलते बेलते एक गोल बना दूंगी। मैं तीन तरह का प्रोसेस बताई हूँ, इस प्रोसेस में मैं अच्छे से इस तरह से बेलना बता रही हूँ। फिर बाकी जो आप पहली बार बनाएंगे उनके लिए मैं और तरीका बताऊंगी। तो देखिए मेरा बहुत अच्छा बन गया। चावल के आटा का रोटी एकदम पतला बना है मेरा, मुझे बेलने का आदत है तो बहुत सही बना है। अगर आप पहली बार ही बना रहे हैं, आप तीनों में से कोई भी प्रोसेस फॉलो कर सकते हैं। और देखिए सबसे खास बात है, जो किनारे हैं ना बिल्कुल भी नहीं फटा है। आटा अच्छा गूंदेगा तो नहीं फटेगा, हल्का से बेलाएगा तो नहीं फटेगा, और नीचे चावल के आटे का अच्छे से लेयर रहेगा तो नहीं फटेगा। तो तीनों चीज़ मेरा सही है। एक्सेस आटा को आप झाड़ दीजिएगा। अब ट्रिक वाला चीज़ आता है, जो हम ये जो रोटी बेले ना, जो ऊपर वाला पार्ट है तवा में ऊपर जाएगा, नीचे वाला जो पार्ट है वो नीचे जाएगा। जैसे ऐसे मैं उठाई, जो नीचे वाला पार्ट है जो चकला को टच कर रहा था वो नीचे गया। मीडियम आंच पे तवा मेरा गरम है, ऊपर थोड़े से पानी का हाथ इस तरह से मतलब छिड़क दे, या तो कोई छोटा सा कपड़ा को गीला करके आप कपड़ा को ऐसे लगा सकते हैं। जब हल्के से एक मिनट तक वो पक जाए मीडियम फ्लेम पे तो पलट दे। ये वाला तरफ पे थोड़ा सा आधा मिनट तक पक जाएगा, आप जान पाएंगे ऊपर हल्का हल्का बबल आ जाएगा। अब फिर फाइनली उसको लास्ट बार पलट देंगे, तब ये इंस्टेंटली फूलने लगेगा। ज़रा सा प्रेशर देंगे तो आराम से फूल जाएगा। अब देखिए मेरा एक तरीके से चावल का आटे का रोटी तवा के ऊपर रेडी हो गया। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, बहुत जल्दी होता है। अब इसी को हम स्टव पे करेंगे, डायरेक्ट फ्लेम पे पकाएंगे, तो वो मैं आपको तरीका बता रही हूँ। उस तरह से चावल का आटे का रोटी डालेंगे और फिर उसमें थोड़ा सा पानी लगाएंगे ऊपर वाले पार्ट पे। एक मिनट जब पकने देंगे, फिर पलट लेंगे। पलटने के बाद फिर आधा मिनट पका लेंगे। अब मैं जो टाइम बोल रही हूँ ना, आपके रोटी का पतला मोटा होने पे और फिर कितना बड़ा बना रहे हो उस पर डिपेंड करते हैं। आप एक बार बनाएंगे तो हो जाएगा। जब दूसरी बार पलट ले, उसके बाद उसको पकने के बाद आधा मिनट डायरेक्ट गैस स्टव पे रख ले। फुलाना का जो तरीका है वो हम इस पे करेंगे, जैसे नॉर्मल रोटी बनाते हैं ना बिल्कुल वैसा। बहुत अच्छे से फूलता है, देखिए परफेक्ट एकदम हो गया। अब दूसरा तरीका बताती हूँ रोटी बेलने का। दूसरा तरीका में वैसे एक मीडियम साइज़ का हम लोई लेंगे, थोड़ा सा सूखा आटा उसको छिड़क देंगे, उसके बाद साइड से ऐसे सपोर्ट दे के इस तरह से उसको थोड़ा बड़ा करेंगे। जब थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा तो वैसे ही एक ही हाथ से उसको किनारे किनारे दबाते दबाते घुमाते जाएंगे, क्योंकि हम किनारे प्रेशर देंगे ना वो अपने आप स्लाइड होते जाएगा। देखिए मैं आपको दिखाई हूँ पूरा प्रोसेस।
ये जो तरीका है इसमें हम बिल्कुल भी बेलन का यूज़ नहीं करेंगे, आराम से हाथों से हो जाएगा। और किनारे किनारे बीच बीच में आप इस तरह से दूसरे हाथ से सपोर्ट देते रहें, बहुत अच्छा ये बनता है। आ, ये प्रोसेस भी है, ट्रेडिशनली वाला प्रोसेस फॉलो किया जाता है। तो जब एक बार ये इस तरह से बन जाए, वही प्रोसेस में जो ऊपर वाला पार्ट था ना जिसमें हम हाथों से घुमा रहे थे वो ऊपर रहेगा, नीचे वाला पार्ट नीचे रहेगा। और फिर इसको तवा में बिल्कुल वैसे ही पानी लगा के हम सेक लेंगे। तो ऊपर वाला पार्ट में थोड़ा पानी लगा देंगे, एक मिनट वेट करेंगे। एक मिनट के अंदर मीडियम फ्लेम पे नीचे वाला पार्ट थोड़ा पक जाएगा, तब इसको हम पलट लेंगे। तब तक ऊपर जो पानी लगाए थे ना वो भी हल्का सूख जाता है। तो इस एक बार इस तरह से पलट लें और पलटने के बाद फिर आधा मिनट पका के फिर पलट लेंगे। अब की बार जब पलटेंगे ना फ्लेम हाई रहेगा, ये तुरंत फूल जाएगा। तो नॉर्मल जो रोटी वाला प्रोसीजर है ना वही है, बस ये कि इसमें पानी लगाया जाता है ऊपर। और ये जो रोटी बनता है ना ये बहुत सॉफ्ट रहता है, बहुत टाइम तक सॉफ्ट रहता है। तो चावल के आटे का रोटी का ये तरीका भी बहुत यूज़फुल है। और देखिए ये तरीके से जो रोटी बनाई थी हाथ से, ये भी बहुत अच्छा फूला है। तो अब चलते हैं तीसरे तरीके में। तीसरा तरीका रोटी बेलने का, ये जो है ना बैचलर वाला तरीका है या बिगनर्स वाला तरीका। तो एक बार ये लोई लेके हल्के से इस तरह से बड़ा कर दें और उसके बाद आपको जैसा मन है आप इसको ऐसा बेल सकते हैं, ज़्यादा केयरफुल होकर बेलने की ज़रूरत नहीं है। जो पहली बार बना रहे हैं, जो फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं, जो बैचलर्स हैं, जो न्यूबीज़ हैं, उनके लिए ये तरीका परफेक्ट है। देखिए इसमें मैं ऐसे बेल रही हूँ कि थोड़ा रोटी फटेगा, जबकि नॉर्मली मैं ऐसे बेलती नहीं हूँ, मैं दिखाने के लिए ही इसको साइड से ऐसे फटा है। एक बड़ा साइज़ का इस तरह से बाउल ले लें जो किनारे थोड़ा उसका थोड़ा धार रहे, और फिर इस तरह से इसको काट दे। पर काटने के बाद इसको अभी डायरेक्टली तवा पे नहीं चढ़ाना है, क्यों? क्योंकि ये थोड़ा मोटा है। तो हल्के से ना इस स्टेज पे किनारे किनारे थोड़ा प्रेशर दे ताकि ये जो रोटी हम काटे हैं ज़रा सा आ, मतलब फैल जाए। अगर हम ऐसे चढ़ा देंगे तो काफ़ी थिक बन जाएगा। तो ये ट्रिक है, ध्यान रखें। तो बस इस तरह से फैला लें और फिर वही तरीके से लोहे वाला तवा को मीडियम फ्लेम पे गरम करके ऊपर थोड़ा सा पानी लगा दें। अगर आप पानी लगाने में यूज टू नहीं है, टिश्यू पेपर या कोई कपड़ा गीला करके भी ऊपर पानी इस तरह से स्प्रेड कर सकते हैं या ब्रश से भी कर सकते हैं आप। फिर पलट लें, आधे मिनट और पका दे। ऊपर देखिए बबल्स आ जाएगा। तो जब दूसरी बारी पलटेंगे ना तो फ्लेम हाई कर लीजिएगा, इंस्टेंट फूल जाएगा। देखिए चाहे तो आप इस स्टेज पे दूसरी बार पलटने के बाद गैस पे भी कर सकते हैं और ये भी बहुत अच्छा बन गया। देखिए तो तीनों तरीका मैंने आपको बता दिया, एक नॉर्मल वाला, एक हाथों से और एक एकदम रस्टिक स्टाइल वाला। तो ये जो चावल का आटे का रोटी बना है ना, मैं आपको दिखाती हूँ कि क्यों इसको लोग प्रेफर करते हैं। ये जो होता है एकदम रुमाल की तरह सॉफ्ट रहता है। मैं इसको कितना भी मोड़ूं ये बिल्कुल नहीं फटेगा। ये लचीला है, फ्लेक्सिबल है, दबाने के बाद भी नहीं, यानी परफेक्ट बना है। बहुत टाइम तक ऐसा ये रहता है। और इसको ना मैं सर्व की थी भुना हुआ मटन के साथ, उसका रेसिपी है मेरे चैनल पे, ज़बरदस्त कॉम्बो है।
तो इसके साथ सर्व की थी। तो चावल के आटे का रोटी बनाने का परेशानी अभी ख़त्म। तीन तरीका मैं आपको बताई हूँ, सेकने का दो तरीका बताई हूँ, बेलने का तीन तरीका बताई हूँ। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे फीडबैक दीजिएगा। तो अब समय है कमेंट ऑफ द डे का। तो कमेंट ऑफ द डे है, तो कमेंट ऑफ द डे है अमेजिंग स्ट्रॉमर अमोक का। वो लिखते हैं, madam you explain it so well, crisp and clear, no unnecessary dragging talk and the recipe came out so well. Thank you so much Amogh, आपका जो कमेंट है बहुत मुझे अच्छा लगा पढ़ के। अच्छा लगा ये कि मेरा तरीका आपको अच्छा लगा, आप उसको पसंद करते हैं और आपको मेरा वीडियोस देख के हेल्प होता है। ऐसे ही जुड़े रहिए मेरे चैनल से और मैं आपके साथ बहुत ही प्यारे प्यारे रेसिपी शेयर करूंगी। तो आज का रेसिपी सोचती हूँ कि आपको यूज़फुल हुआ होगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay safe, love life and happy fooding.